हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लिए, आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत पैटर्न लेकर आई हूँ। ये पैटर्न हमारा इस तरह से बनेगा, three plus three plus three plus करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे हमने फंदे डाल दिए, फंदे डाल के यहाँ हमने दो सिलाइयाँ उल्टा उल्टा बना लिया है बॉर्डर। तो आप कोई भी बॉर्डर बना लीजिए, उसके ऊपर से आप यहाँ से जब स्टार्ट करेंगे बनाना तो राइट साइड से स्टार्ट करेंगे ये पैटर्न को बनाना। तो यहाँ पे हम जब पैटर्न बनाएंगे फर्स्ट रो राइट साइड से कोई भी बॉर्डर बनाने के बाद इसके ऊपर से यहीं से अप्लाई करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ दो सिलाइयाँ, उसको ध्यान से देख लीजिएगा। दो सिलाइयों का हमारा पैटर्न है, दो दो सिलाइयाँ वही आपको बार बार रिपीट करते जाना है। स्टार्टिंग में हम फोर सिलाई आपको बताएंगे, तो फोर सिलाइयाँ आप ध्यान से देखिएगा, फुल वॉच करिएगा वीडियो को, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी राइट साइड फर्स्ट रो है, तो फर्स्ट रो में इस तरह एक फंदा हम स्लिप करेंगे। अब सारे फंदे हम ऐसे ही एक एक करते सीधा बनाते हुए चले जाएंगे। ये हमारी फर्स्ट रो ऐसे ही सीधा बनाएंगे, सारे फंदे सीधा स्टिच करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, बेल बटन ऑल ज़रूर दबाइएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सारे फंदे ऐसे ही सीधा बुन लेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो, ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट होगी। लास्ट में इस स्टिच को हम सीधा बना लेंगे। अब आते हैं दूसरी सिलाई, सेकेंड रो। सेकेंड रो जो रॉन्ग साइड से बनाएंगे फ्रेंड्स, तो रॉन्ग साइड से भी वही बनाएंगे। एक फंदा हम ऐसे स्लिप करेंगे। रॉन्ग साइड से भी हमें पर्ल वाइज नहीं बुनना है, सीधा ही बुनना है। धागा पीछे करेंगे। अब ऐसे ही सारे फंदे सीधा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे इस तरह से। रॉन्ग साइड से जब दूसरी सिलाई बुनेंगे तो सारे फंदे ऐसे ही सीधा स्टिच करेंगे। पैटर्न बहुत ही खूबसूरत बनकर आता है। आप इस पैटर्न को scarf और मफलर और शॉल कुछ भी आप इसका बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही छोटा पैटर्न है और एक जैसे दोनों साइडों से दिखता है, इसीलिए आप इसको इस पैटर्न से मफलर और scarf, शॉल कुछ भी बना सकते हैं। और जैकेट, cordigan, कोटी भी बना सकते हैं। कोटी बनाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत बनकर आएगा। ये हमारी दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से सीधा सीधा ही बनाएंगे।
ये फ्रेंड्स हमारी दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से कंप्लीट हो गई। अब एक फंदा लास्ट में इस स्टिच को उल्टा बना लेंगे क्योंकि ये रॉन्ग साइड है। अब आते हैं राइट साइड थर्ड रो। तो फ्रेंड्स ये देख लें, यहाँ पे ये सीधा बना हुआ था दो सिलाई, फिर इसके ऊपर जो रॉन्ग साइड से हमने सीधा बनाया है ना, तो ये राइट साइड से उल्टा बनकर आया है। अब यहाँ पे हमें अपना ये थर्ड रो बनाना है। पैटर्न अब हमारा यहीं से स्टार्ट होगा। एक फंदा हमने स्लिप कर लिया है। अब एक फंदा ये एक और ये दो, ये अगला अगला फंदा लेकर तीन, तीन फंदों को हम इस तरह से आगे की साइड से फ्रंट लुक से ऐसे डालेंगे। तीन फंदों को एक साथ इस तरह से एक बार सीधा बुनेंगे। अब तीन फंदों में जो आगे वाला फंदा है ना, इस फंदे को हम ऐसे ही एक बार सीधा बुन लेंगे। दो फंदे हो गए। अब ये जो दो फंदे बचे हैं ना, इन दो फंदों को भी ऐसे ही सीधा बना लेंगे। देखिए एक करके सीधा बनाएंगे। ये हमारा तीन फंदों से तीन फंदा ही बना है। फिर अगला ऐसे ही बनाएंगे। अब यही हमें फर्स्ट रो में सारे ऐसे ही रिपीट करते जाना है। तीन फंदों को हम ऐसे ही फ्रंट लुक से सीधा बनाएंगे। देखिए इस तरह से सीधा बनाया। अब तीन फंदों में जो आगे वाला फंदा है, ये फंदा, इस फंदे को हम पहले सीधा बना लेंगे। तो ये हमारा दो फंदा हो गया। फिर इन दोनों फंदों को भी ऐसे ही सीधा बनाएंगे तो तीन फंदा, ये देखिए तीन तीन फंदे, तीन फंदों से तीन फंदा ही बनेगा। फिर वही रिपीट करेंगे, तीन फंदों को ऐसे ही फ्रंट लुक से इस तरह से तीन फंदों को फ्रंट लुक से सीधा बनाएंगे फ्रेंड्स। इस तरह से एक बार सीधा बुनेंगे ऐसे ही। अब जो तीन फंदों में आगे वाला फंदा है ना, इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे ऐसे ही। अब इन दोनों फंदों को भी सीधा बनाएंगे तो तीन फंदों से हमारा तीन फंदा ही बनेगा। फिर अगला ऐसे ही बनाएंगे, इन तीन फंदों को एक साथ ऐसे ही फ्रंट लुक से फ्रेंड्स इस तरह से बुनेंगे, एक फंदा सीधा। अब ये जो आगे वाला फंदा है इसको हम बनाएंगे सीधा ऐसे ही। अब ये दोनों फंदे जो आपको दिख रहे हैं ना, ये दोनों फंदों को एक कर लेंगे। तो ये तीन फंदों से फिर तीन फंदा हमने बनाया। अब लास्ट में फिर ऐसे ही करेंगे। फर्स्ट रो में जो दो सिलाइयाँ नीचे हमने आपको बताई है वो दो सिलाइयाँ, और जब तीसरी सिलाई बनाएंगे तो तीसरी सिलाई में इसी तरह से यही हम बार बार रिपीट करेंगे। तीन फंदों में तीन फंदा ही बनाना है। ये देखिए इस तरह से तीन फंदा बन गया ना। फिर से वही रिपीट करेंगे, इन तीन फंदों में फ्रंट लुक से तीन फंदों का एक करेंगे। अब ये जो आगे वाला फंदा है इसको सीधा बना लेंगे, फिर इन दोनों फंदों को हम सीधा बनाएंगे। देखिए अब यहाँ पे फिर लास्ट में बचे हैं तीन फंदे, तीन फंदों को इनको भी इसी तरह हम बनाएंगे। तीन फंदे एक साथ ऐसे ही फ्रंट लुक से एक करेंगे। अब जो आगे वाला फंदा है ना इसको हम सीधा बनाएंगे और ये दो फंदे जो बचे हैं इनको भी एक कर लेंगे। तीन फंदों से फिर से हमारा तीन फंदा बना, ये देखिए। फिर लास्ट में सीधा बना लेंगे इस स्टिच को, ये राइट साइड है ना, ये देखिए इस तरह से बनकर आएगा। अब रॉन्ग साइड से हम बनाएंगे फोर रो, चौथी सिलाई। बहुत ही आसान है चौथी सिलाई। एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा करेंगे पीछे। अब यहाँ पे फिर से वही रिपीट करेंगे फ्रेंड्स, सारे फंदे ऐसे ही एक एक करते हुए सीधा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। अब जब भी हम बनाएंगे रॉन्ग साइड से तो रॉन्ग साइड से हम ऐसे ही रिपीट करेंगे, उल्टा पर्ल वाइज नहीं बुनना है, सारे फंदे ऐसे ही सीधा बना लेने हैं। पैटर्न हमारी बहुत ही आसान है और बहुत ही खूबसूरत लगता है बनकर। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स लास्ट में मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और comment में बताइएगा हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। सारे फंदे ऐसे ही सीधा बनाएंगे। ये हमारी चौथी सिलाई है फोर रो। रॉन्ग साइड से जब भी हम बनाएंगे ना तो ऐसे ही सीधा ही बनाना है, सारे फंदे सीधा ही बनाएंगे। दोनों साइडों से हमें सीधा सीधा ही बुनना है, उल्टा बुनना ही नहीं है। लास्ट में धागा अपनी साइड इस स्टिच को उल्टा बना लेंगे क्योंकि हमारी रॉन्ग साइड है। अब ये देखिए फोर रो हमने कंप्लीट कर लिया है स्टार्टिंग से लेकर, कितना ब्यूटीफुल बनकर आया है। तो एक बार मैं आपको और बता देती हूँ, अगर आप बिगिनर्स हैं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसके ऊपर फिर वही रिपीट करना है, एक फंदा स्लिप करेंगे। ये जो तीन फंदे आपको दिख रहे हैं ना, एक दो तीन, तीनों फंदों में ऐसे ही फिर से करेंगे। फ्रंट लुक से एक, एक बार सीधा बनाएंगे, एक बार सीधा बनाएंगे। अब आगे वाला फंदा जो है ना इसको हम इस तरह सीधा बना लेंगे। फिर एक दो फंदा हो गया। अब इन दो फंदों को एक करेंगे तो ये हमारा तीन फंदा हो गया। ये देखिए तीन फंदों से हमारा तीन फंदा ही बनेगा। इसी तरह से तीन तीन फंदों का हम बार बार यही रिपीट करते जाएंगे। तो यहाँ पे हमने बनाकर रख लिया है, ये यहाँ पे हमने बनाकर रख लिया था। देखिए कितना ब्यूटीफुल बनकर आया है, बहुत ही खूबसूरत पैटर्न। ये देखिए तीन तीन फंदों में आप इस पैटर्न को किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। शॉल, मफलर, scarf और baby sweater में, लेडीज जैकेट, cordigan, कोटी में बहुत ही खूबसूरत बनकर आएगा। एकदम क्रोशिया का पैटर्न लग रहा है, क्रोचेट पैटर्न।
देखिए इस तरह से जाली वाला पैटर्न है। तो ये पैटर्न बहुत ही खूबसूरत बनकर आता है। मेरी वीडियो लास्ट में अगर अच्छी लगी हो तो लास्ट में मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंडों के साथ, फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ। एक और वीडियो में मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.